Four three two one. श्रीमान, हम वकील अपनी योग्यता के अनुसार कमाते हैं। मुझे सरकार के बावजूद मेरी कभी कभी सरकार की मदद से पर्याप्त आमदनी है, उनके द्वारा पास किए गए आश्चर्यजनक आदेशों के कारण। श्रीमान, स्थिति यह है कि देश में ऐसा समझा जाता है कि न्यायाधीशों के तथा आम व्यक्तियों के वेतनों में बहुत अंतर है, विशेषतः जबकि अधिकाधिक लोग गरीबी की रेखा से नीचे निर्वाह कर रहे हैं। परंतु हमारे देश में जिस तरह का प्रशासन है, न्यायपालिका के दायित्व का महत्व है। हमें कोई संदेह नहीं है कि हम देश से गरीबी दूर नहीं कर सकते हैं। एक कल्याणकारी राज्य में हम न्यायपालिका की मदद से उन्नति कर सकते हैं। हमारी न्याय व्यवस्था में बहुत सी कमियाँ एवं कमजोरियाँ हैं, परंतु हम समझते हैं कि हमारे देश में दृढ़ तथा स्वतंत्र न्यायपालिका होनी चाहिए, क्योंकि तानाशाही कानून से स्वतंत्र न्यायपालिका ही हमारी रक्षा कर सकती है। कार्यकारिणी की चुनौतियों का सामना करने के लिए ही जो सदा अधिक शक्तियाँ प्राप्त करने में सचेष्ट रहती हैं, एक निडर और निष्पक्ष न्यायपालिका की आवश्यकता है। हम समझते हैं जन आंदोलन के अलावा न्यायपालिका ऐसे हमलों का सामना करने में मदद कर सकती है कि आने वाले दिनों जब सरकार की अक्षमता तथा कदाचार का अधिकाधिक भंडाफोड़ होगा, तब इस कार्यपालिका द्वारा अधिकाधिक तानाशाही शक्तियाँ ग्रहण किए जाने का खतरा बढ़ जाएगा, अन्यथा वे शासन नहीं कर सकते। यही कारण है कि सत्ता में आने के बाद कुछ महीनों में सरकार ने ऐसे काले कानून बनाए हैं जिनसे संवैधानिक व्यवस्था का आधार छिन्न भिन्न हो गया है। इस देश में विधि सम्मत शासन समाप्त हो गया है। आज हम देखते हैं कि लोगों को तानाशाही शक्तियाँ और कानूनों का बार बार शिकार बनाया जा रहा है। ऐसे हालात में लोगों को कार्यकारिणी की चुनौतियों का सामना करने के लिए न्यायपालिका का सहारा लेना पड़ेगा। अभी पिछले ही दिन हमारे एक साथी को इस कुख्यात काले अध्यादेश के अधीन गिरफ्तार किया गया। हमें उन्हें छुड़ाने के लिए उच्चतम न्यायालय जाना पड़ा।
तब उन्हें छोड़ा गया। उन्होंने उच्चतम न्यायालय में चुनौती दी और अब अपील दायर कर दी है। मैं आशा करता हूँ कि वह अपनी अपील में जीत जाएँगे। इसलिए हमें इस बारे में संदेह नहीं है कि हम देश में कमज़ोर न्यायपालिका से निर्वाह नहीं कर सकते। लोगों के हित में इस देश के लोगों के न्यूनतम अधिकारों की रक्षा के लिए इस बात से इनकार नहीं किया जा सकता कि हमें स्वतंत्र तथा निर्भय न्यायपालिका की आवश्यकता है। हमने अभी हाल ही में देखा है कि कैसे विभिन्न कानूनों द्वारा लोगों की आवाज़ को दबाया गया तथा किस प्रकार न्यायपालिका को अपने उद्देश्यों की पूर्ति के लिए अनुकूल बनाने के यत्न किए गए। हमने वचनबद्ध न्यायाधीशों की बात सुनी, विधि के प्रति नहीं, अपितु सत्तारूढ़ पार्टी, अपितु एक व्यक्ति के प्रति वचनबद्ध है। अध्यक्ष जी, मौसम की पहल ही वर्षा में असम और उत्तर प्रदेश के कई भागों में बाढ़ से भारी विनाश के समाचार आ रहे हैं। अब तक लगभग 50 व्यक्ति मर चुके हैं और लाखों ग्रामीण इससे प्रभावित हुए हैं। बाढ़ से सड़कें कट जाने से कई क्षेत्रों में बाढ़ में घिरे व्यक्तियों के लिए सहायता पहुंचाना कठिन हो रहा है। सड़कों और रेल लाइनों का कटना, बहना अपने आप में यह बतलाता है कि पानी की निकासी की ओर समय रहते पर्याप्त ध्यान नहीं दिया जाता। कई बार तो बाढ़ से बचाव के लिए जो तटबंध आदि बनाए जाते हैं या विकास के नाम पर जिन सड़कों का निर्माण होता है, उनसे भी बाढ़ के पानी की निकासी में बाधा पड़ती है और ग्रामीण अपने बचाव के लिए या तो सड़कों आदि को स्वयं काट देते हैं या पानी के दबाव से वे बह जाती हैं। दोनों ही बातों से यह प्रमाणित होता है कि सड़क या तटबंध बनाते समय बाढ़ से बचाव के लिए बनाए गए तटबंधों के रखरखाव की संतोषजनक व्यवस्था न होने के कारण इनमें दरारें पड़ती और तब निचले क्षेत्रों में बसे गाँवों के लिए बाढ़ की विभीषिका का सामना करना प्रायः संभव हो जाता है।
इस वर्ष देश के कुछ भागों को छोड़कर प्रायः सर्वत्र वर्षा का जो रुख है, वह इस दृष्टि से उत्साहवर्धक है कि खरीफ की फ़सल अच्छी होने की आशा बढ़ गई है। चालू वर्ष में खरीफ की फ़सल के उत्पादन का लक्ष्य आठ करोड़ तीस लाख टन रखा गया है, जो पिछले वर्ष के उत्पादन से लगभग चालीस लाख टन अधिक है। जुलाई और अगस्त मास में यदि वर्षा का यही क्रम चलता रहा तो इस लक्ष्य को पूरा करना कठिन न होगा। राष्ट्र की समृद्धि के लिए जहाँ अच्छी वर्षा का स्वागत किया जाएगा, वहीं उससे होने वाली तबाही को रोकना भी ज़रूरी है। जब यह स्पष्ट हो कि अच्छी वर्षा ही देश की खुशहाली की कुंजी है और साथ ही यह भी नज़र आ रहा हो कि वर्षा अच्छी होने से बाढ़ें आती और प्रतिवर्ष औसत से दो अरब रुपए मूल्य से भी अधिक की फ़सलों और संपत्ति का नाश होता तथा सैकड़ों व्यक्तियों और हज़ारों पशुओं की जान जाती है। तब यह और भी ज़रूरी हो जाता है कि विकास और बाढ़ की रोकथाम के प्रयत्नों में तालमेल रखा जाए। बाढ़ नियंत्रण पर समय समय पर होने वाली गोष्ठियों में इस सच्चाई को बार बार रेखांकित किया गया कि वनों और वृक्षों के अंधाधुंध विनाश के कारण समूचा उत्तर भारत प्रतिवर्ष बाढ़ में डूबता उतरता है। एक प्रदेश अपने क्षेत्र में बाढ़ की रोकथाम और जल निकासी के लिए जो कदम उठाता है, उससे दूसरे प्रदेश के लिए खतरा बढ़ता है। देश के कुछ भाग जब बाढ़ से कराहते हैं, तब अन्य क्षेत्रों में पशु और प्राणी सूखा पड़ने से मरते हैं। यह स्थिति विकास और आयोजन की विसंगतियों को ही उजागर करती है।